हेलो एवरीवन, आपका मेरे यूट्यूब चैनल फूडी टिप्स पर स्वागत है। आज मैं आपके लिए लाई हूँ हरी मटर का निमोना। हम सामग्री देख लेते हैं। यहाँ पर एक बाउल के लगभग हमने मटर लिया है, हरी धनिया, दो हरी मिर्च, लहसुन, प्याज एक मीडियम साइज़ और एक इंच अदरक। इसको हम ग्राइंडर जार में डाल के ग्राइंड कर लेंगे। प्याज, लहसुन, अदरक, मिर्च को एक ग्राइंडर में ग्राइंड करेंगे और मटर और धनिया पत्ती को दूसरे ग्राइंडर जार में डाल के ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ आलू को इस तरह से कट कर लिया है और तीन बड़ी जो उड़द की बड़ी होती है उसको ले लिया है। गैस पे कढ़ाई रखेंगे, उसको थोड़ा सा गर्म करने के बाद उसमें डालेंगे एक बड़े टेबल स्पून के लगभग मस्टर्ड ऑयल। आप कोई भी तेल यूज कर सकते हैं। तेल के गर्म हो जाने पर यहाँ पर हम सबसे पहले उड़द की जो वड़ी है उसको फ्राई कर लेते हैं। इसको ब्राउन भुनेंगे, फिर इसको निकाल लेते हैं। यहाँ पर हम इसको निकाल लेते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे आलू। आलू को ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे। आलू फ्राई हो गया है, अब इसको निकाल लेते हैं दूसरे बर्तन में। थोड़ा सा तेल और डालेंगे। तेल यहाँ पर हमने कम यूज किया है, आप ज़्यादा भी कर सकते हैं। हाफ टी स्पून जीरा डाल देते हैं। जीरे पकने के बाद इसमें डाल देंगे एक पिंच के लगभग हींग। इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे आधा तेज पत्ता। पक जाने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे लहसुन, अदरक, मिर्च, प्याज का पेस्ट। इसको पाँच से छः मिनट मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। अब यहाँ पर डाल देंगे आधा चम्मच के लगभग हल्दी पाउडर। दो से तीन मिनट हल्दी के साथ इसको पका लेंगे। अब इसमें ऐड कर देते हैं पिसे हुए मटर और धनिया को। धनिया को हमने मटर के साथ इसलिए पीसा है कि इससे जो मटर में हरापन रहता है वो बना रहता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप भी इसी तरह करिएगा इसको। अब मटर को हम सात से आठ मिनट मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए भुनेंगे। ये देखिए इतना भुन गया है। अब यहाँ पर हम डाल देंगे गरम मसाला। घर का पिसा हुआ मसाला है, आप पैकेट का भी यूज कर सकते हैं। दो से तीन मिनट मसाले के साथ इसको भून लेंगे। यहाँ पर डाल देंगे आलू। आलू के साथ भी चार से पाँच मिनट इसको भून लेंगे और स्वादानुसार नमक ऐड कर देते हैं। मिला लेंगे अच्छे से, दो से तीन मिनट भूनेंगे।
अब हम इसमें ग्रेवी लगाएँगे। दो बड़े गिलास के लगभग हम इसमें पानी डालेंगे। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और मिलाते जाएँगे ताकि इसमें जो गुठलियाँ हैं वो हट जाएँ। अब थोड़ा सा पानी और इसमें ऐड कर देते हैं। ग्रेवी को हम पतली ही रखेंगे क्योंकि निमोना पकने के बाद थोड़ा थिक हो जाता है। इसी के साथ हम इसमें फ्राई किए हुए बड़ी को डाल देते हैं। इससे टेस्ट अच्छा आता है, निमोना में ये ज़रूर पड़ता है। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है ये। हाई फ्लेम पे एक बॉयल आने देंगे इसमें, फिर फ्लेम को हम लो कर देंगे और इसको झाग हटने तक पकाएँगे। जब तक इस पर जो ये झाग है, समझ लीजिए ये अभी पका नहीं है। जैसे ही इसका झाग ख़त्म हो जाए तो समझ लीजिए पक गया है। ये देखिए, निमोना लगभग पक गया है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। आप इसे चावल या रोटी के साथ ले सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। इस समय के मटर जो हमें मार्केट में मिल रहे हैं वो काफ़ी मीठे होते हैं तो इसका निमोना बड़ा अच्छा लगता है। दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे, इसलिए कि आयरन की कढ़ाई में है तो ज़्यादा देर इसको इसमें छोड़ नहीं सकते। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और रेसिपी चाहिए तो आप हमको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।